maharastra के mumbai हत्याकांड में आरोपी ने जो दरिंदगी की है उसे सुनकर कोई भी खौफ में आ सकता है। इस मामले में आरोपी ने खुद से चौबीस साल छोटी लिव इन पार्टनर सरस्वती को कथित तौर पर मौत के घाट उतार दिया। किसी को इस घटना की भनक ना लगे, इससे बचने के लिए आरोपी मनोज ने सरस्वती के शव के कई टुकड़े किए और उनको कुकर में उबाला और कुत्तों को खिला दिया। mumbai में हुए सरस्वती हत्याकांड में आज कई खुलासे हुए हैं। मामले में जो खुलासे हुए वो विचलित कर सकते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। कहते हैं कि गुनाहगार चाहे कितना भी शातिर क्यों ना हो, कोई ना कोई राज छोड़ जाता है। कानून के हाथ बेहद लंबे होते हैं, जिसकी पकड़ से कोई गुनाहगार शायद ही बच पाए। ये बात mumbai से सटे ठाणे के मीरा रोड murder केस में भी सच साबित हो रही है। बत्तीस साल की महिला सरस्वती वैद्य की छप्पन साल के लिव इन पार्टनर मनोज साने के हाथों बेरहमी से हत्या का राज धीरे धीरे खुलने लगा है। पुलिस जांच में हुए नए खुलासे के मुताबिक सरस्वती मनोज की लिव इन पार्टनर नहीं, पत्नी थी। वहीं इस हत्याकांड में आरोपी मनोज साने ने एक दिन पहले पुलिस को बयान दिया था, जिसमें वो उसका कहना था कि उसने सरस्वती की हत्या नहीं की, बल्कि तीन जून को सरस्वती ने खुदकुशी कर ली थी। इससे वो घबरा गया था। कत्ल का आरोप उस पर ना लगे, इस डर के कारण उसने लाश को ठिकाने लगाना शुरू कर दिया था। शातिर कातिल मनोज साने अब तक पूछताछ में पुलिस को तरह तरह के दावे करके उलझाता नजर आ रहा है, लेकिन सयाने मनोज से सवा सयानी पुलिस ने सरस्वती वैद्य की तीनों बहनों का पता लगाकर उसके सारे झूठ का पर्दाफाश कर दिया है। पहला झूठ, मनोज साने ने कहा था कि सरस्वती वैद्य उसकी बेटी समान थी, पर सरस्वती वैद्य की बहनों के स्टेटमेंट से पता चलता है कि मनोज साने की वो पत्नी थी। दूसरा स्टेटमेंट मनोज साने के इस दावे से जुड़ा है और ये दावा है कि वो सरस्वती उसे मामा कहकर बुलाती थी। सरस्वती का बचपन अहमदनगर के जिस आश्रम में बीता, उस आश्रम के कर्मचारियों के मुताबिक वह मनोज को मामा कहती थी, लेकिन बहनें बता रही हैं कि उसने मंदिर में सरस्वती से शादी की थी। मनोज का सबसे बड़ा दावा यह है कि उसने सरस्वती की हत्या नहीं की। सरस्वती से उसका झगड़ा हुआ तो गुस्से में सरस्वती ने जहर खाकर जान दे दी। उसने बस अपने ऊपर इल्जाम आने के डर से शव को बस ठिकाने लगाने की कोशिश की। अब देखना है कि पुलिस मनोज साने के हाथों सरस्वती के murder होने को कैसे साबित करती है। फिलहाल सोलह जून तक मनोज साने को पुलिस कस्टडी में रखा गया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही और जितने भी खुलासे होंगे वो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए Aaj Ki Khabar.